नमस्कार दोस्तों, एशियन चैंपियन्स ट्रोफी में आज खेले जाएंगे दो मुकाबले एक पहला मुकाबला होगा शाम छे बजे जो थर्ड और फॉर्थ प्लेस के लिए खेला जाएगा जपैन और कोरिया के बीच में दूसरा मुकाबला होगा फाइनल मैच, फर्स्ट सेकिंड पोजिशन के लिए इंडिया और मलेशिया के बीच में इस मैच का समय रहेगा रात साड़े आठ बजे, 8.30 इंडियन स्टेंड टाइम के अकॉर्डिंगे मैच शुरू हो जाएगा इस वीडियो में हम head to head और पिछले कुछ मुकाबलों के बारे में बात करेंगे और बताएंगे कि भाई कितने chances हैं इंडिया के जीतने के मलेशिया के अगेंस्ट में क्योंकि मलेशिया की टीम पिछले कुछ मैचेज में काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है और इंडिया की टीम भी अच्छी है no doubt तो चलिए चलते हैं मेरी स्क्रीन पर जानते हैं पूरी डीटेल तो चलिए जान लेते हैं मलेशिया के last five matches का result तो मलेशिया won four matches in last five matches and lost one match against इंडिया और इंडिया के last five की matches की बात करी जाए तो इंडिया ने अपने पिछले पाँच मुकाबलों में देख लिए जपैन को हराया पाकिस्तान, साउथ कोरिया, मलेशिया और जपैन के साथ एक draw हुआ था अगर हम मलेशिया और इंडिया के head to head की बात करें तो winning percentage 67 for India and 20% for मलेशिया और इंडिया ने अपने पिछले पाँच मैचेज में काफी अच्छी performance दी है यानि कि इसका मतलब higher chance है इंडिया के मलेशिया के against जीतने के गैस अगर men's team की बात करें और ranking की बात करें तो इंडिया team जो fourth rank पर है 2762 points के साथ और मलेशिया आपको ninth number पर नज़र आएगी 2049 points के साथ ये 11 अगस्त के results के update के बाद का ranking है तो मतलब की काफी gap है तो ranking में भी इंडिया अभी थोड़ा positive नज़र आ रहा है over confidence नहीं होना है बस हमें भरोसा रखना है अपने team के उपर आज इंडिया जीत सकती है दोस्तों आपकी क्या राए है कमेंट करके जरूर बताएं